यह Bible in one year का हिंदी प्रक्रण है, दोसो पचीसवा दिन, जो आपको जानने की आवशक्ता है, तीन साल तक हम Oxford में रहे, मैं England के एक चर्च में पास्टर बनने का प्रसिक्षन ले रहा था, और Oxford University में सिधान्त वादी विश्वास में डिगरी के लिए अधियन कर रहा था, जब ह संपत्ती के द्वारा मोहित नहीं होते थे, सफलता का अलग ही मापदंड था, Oxford में लोग पैसे या सुन्दर्ता से अधिक मस्तिष्ट के द्वारा प्रभावित होते थे, सफलता मापी जाती थी प्रथम आने से, स्रेष्ट ठहरने से, PhD प्रोफेसर बनने और प्रकाशन कार इससे मैं आश्चरे करने लगा कि क्या समझ और ग्यान उतने ही जूटे ईश्वर हो सकते हैं, जितना की पैसा और संपत्ती, ग्यान अच्छा है, जैसा कि Bill Hybels कहते हैं, तथी हमारे मित्र हैं, सिक्षा अच्छी है, पढ़ना, सीखना और खोज करना, ये सब अच्छी किन्तु जैसा कि Lord Birone ने लिखा, ग्यान का व्रक्ष वह जीवन नहीं है, हमें दृष्टि कोन में ग्यान को देखने की आवशकता है, हमारा ग्यान बहुत सिमित है, जितना अधिक हम जानते हैं, उतना ही हमें एहसास होता है कि हम कितना कम जानते हैं, परमेश्वर हमारे नि का अर्थ है एक तथी को जानना, दूसरे कॉन्नेटर का अर्थ एक व्यक्ति को जानना, परमेश्वर हमें इस बात में अधिक रुची रखते हैं कि हम तथियों से अधिक लोगों को जाने, सबसे महतुपूर ग्यान है परमेश्वर को जानना और उनके द्वारा पहचाने जाना यदिपी यहां अंथ नहीं है केवल ग्यान होना परियाप्त नहीं है आपके पास प्रेम भी होना चाहिए बजन सहिता 95 का 1 से 11 सबसे महतुपूर ग्यान है परमेश्वर का ग्यान बजन सहिता के लेखक अराधना स्तुति और दिनेवादिता के साथ शुरुआत करते हैं हम अराधना करते हैं इसलिए नहीं कि हम आवश्यक रूप से ऐसा महसूस करते हैं ना कि इसलिए कि चीजें अच्छी तरह से हो रही हैं असल में कभी-कभी हम कठिन परिस्थितियों और मुश्किल समय के बावजूद अराधना करते हैं और ना ही हम इसलिए अराधना करते हैं कि यह आवश्यक रूप से हमें अच्छा महसूस करवाती है अक्सर हम आत्मिक ताजगी के लिए अराधना की अवश्क्ता को महसूस करते हैं इसके बजाए हम इस भजन में देखते हैं कि हम परमेश्वर की अराधना करते हैं इसलिए कि वह कौन है क्योंकि यहुआ महान इश्वर है और सब देवताओं के उपर महान राजा है परमेशुर के बारे में क्या जानते हैं। यह सबसे महतुपूर्ण ग्यान है परमेशुर का ग्यान। परमेशुर को जानना और इस पर चलना वह जीवन जीने की पूंजी है जो परमेशुर चाहते हैं। परमेशुर के बारे में प्रवेश करूँ। नयानियम। पहला कुरंथियों साथ का 36 से 8 के 13 तक। सबसे ज़्यान से नहीं लेकिन प्रेम से अंतर पड़ता है। ज्यान अपने आप में बुरी चीज नहीं है। यह जांगिये की तरह है, यह उपयोगी है लेकिन इसे दिखाना आवशक नहीं है। जो हम जानते हैं इससे दूसरों को मोहित करने की कोशिश करने के बजाए। हमें उन्हें प्रेम से उत्साहित करने और बढ़ाने की आवशकता है। ज्यान अक्सर घमंड और अखड़पन को ला सकता है। यदि कोई समझे कि मैं कुछ जानता हूँ जो जैसा उसे जानना चाहिए वैसा वह अब तक नहीं जानता। जीवन में यह महतुपूर्ण है कि परमेशर से प्रेम करें और प्रेम का एक जीवन जीएं। परन्तु यदि कोई परमेशर से प्रेम रखते हैं तो परमेशर उसे पहचानते हैं। जैसा कि Eugene Peterson इसका अनुवाद करते हैं, कभी-कभी हम सोचते हैं कि हम सब जानते हैं जो हमें इन प्रश्नों के उत्तर में हमें जानने के आफशकता है लेकिन कभी-कभी हमारे दिन हृदय हमारे घमंडी दिमाग से अधिक हमारी सहायता कर सकते हैं असल में हम कभी भी पूरी तरह से नहीं जान पाते हैं जब तक एहसास न हो जाए कि केवल परमेश्वर यह सब जानते हैं पॉलूस मूर्तियों के सामने चड़ाये गए भोजन का उधारन देते हैं एक व्यक्ति जिसके पास घ्ञान है, वह जानता है कि मूर्तियों के सामने चड़ाएगए भोजन को खा सकनते हैं क्योंकि मूर्ति कुछ नहीं है तब भी हमारे लिए तो एक ही परमेशुर है अर्थात पिता जिसकी और से सब वस्तुएं हैं और हम उनहीं के लिए हैं और एक ही प्रभू है अर्थात इश्यू मसी जिसके द्वारा सब वस्तुमें हुई और हम भी उन्हीं के द्वारा हैं। लेकिन हर कोई यह नहीं जानता है, कुछ लोगों का विवे कमजोर है। किसी ऐसे व्यक्ती के सामने, मूर्ती के सामने चड़ाया हुआ भोजन खाना, जो मानता है कि यह गलत है, तो शायद से हम उन्हें भटका दें। हमारा उंचा ग्यान सबसे महतपूर नहीं, बलकि दूसरों के लिए हमारा प्रेम पर सबको यह ग्यान नहीं। परंतु कुछ तो अब तक मूर्ती को कुछ समझाने के कारण मूर्ती के सामने बली की हुई वस्तू को कुछ समझ कर खाते हैं और उनका विवेक निर्बल होने के कारण अशुद्ध हो जाता है। प्रेम ग्यान से अधिक महत्वपूर्ण है, जब परमेश्वर एक व्यक्ति को मापते हैं, जब वह हरदे पर टेप लगाते हैं, ना कि दिमाग पर, परमेश्वर के विशय में केवल बहुत कुछ जानना परियाप्त नहीं है, उनको जानिये और उनके लिए और दूसरों के प्रेम के लिए आपको प्रेम में भर दीजिए, दूसरे शब्दों में बात यह नहीं कि आप क्या जानते हैं, बलकि आप किसे जानते हैं, परमेश्वर आपका धनिवाद कि यद्पी ग्यान का खत्रा यहा है कि यहा फुला देता है, परंतु प्रेम हमेशा बढ़ाता है, मेरी सहायता कीजिए कि आपके लिए प्रेम और दूसरों के लिए प्रेम के कारण हर चीज को करूं। हाकिमों की अपेक्षा बुद्धिमान को अधिक सामर्थ प्राप्त होता है। पहला हमारे पास चाहे कितनी बुद्धी और ग्यान हो, हम भविश्य के विशय में किसी वस्तु को खोज नहीं सकते हैं। दूसरा अतियधिक बुद्धिमान होने में एक खत्रा है। ज्यान के लिए एक हानिकारक भूक होना संभवबात है जो कि परमेशुर से अलग है और इसी लिए यह एक प्रकार का घमंड बन जाता है। अपने को बहुत सत्यनिष्ट न बना और न अपने को अधिक बुद्धिमान बना तो क्यों अपने ही नाश का कारण हो अतियंत दुष्ट भी न बन और न मूर्ख हो तो क्यों अपने समय से पहले मरे। एक व्यक्ति चाहे जितना बुद्धिमान अमीर और शक्तिशाली हो जब मृत्यवाती है इसके उपर किसी के पास समर्थ नहीं है। अपने समय का सही से इस्तेमाल करना चाहिए। जीवन को पकड़ लीजिए क्योंकि परमेशुर आपके आनंद में आनंद मनाते हैं। अपनी प्यारी पतनी के संग तेरे लिए ठहराए हैं, अपनी प्यारी पतनी के संग में समय बिताना, क्योंकि तेरे जीवन और तेरे परिश्रम में जो तु सूरी के नीचे करता है, तेरी यही भाग है। अभी भी हो सकता है, यह अभी शुरू होता है और अनंत तक जाता है, यह ग्यान हर दूसरे प्रकार के ग्यान को सही दृष्टिकोंड में रखता है। क्योंकि उन्होंने इसे बनाया है, मैं समुद्र का सम्मान करती हूँ, जब कभी मैं समुद्र में नाव पर या तैर रही होती हूँ, तब मैं अपने आप से यह वचन कहती हूँ। आज का वचन, अब मूर्तों के सामने भली की हुई वस्तूओं के विशे में हम जानते हैं, कि हम सबको ग्यान हैं, ग्यान गमंड उत्पन करता हैं, परन्तु प्रेम से उन्नती होती हैं। पहला कुरंतियों आठ का एक।